India Mobile Retailers Association ने एक समिति का गठन किया है, जिसके तहत डिजिटल रूप से ब्रांड द्वारा Online रिटेल के खिलाफ हैशटैग फाइट फॉर राइट और हैशटैग हक की लड़ाई का ऐलान किया गया। अध्यक्ष सुनील गुप्ता ने बताया कि बाजार पहले से ही अशांति और अनिश्चितता के दौर से गुजर रहा है। इस पर रिटेलर्स आज ब्रांड्स की भेदभावपूर्ण नीतियों का सामना भी कर रहे हैं। अब तक देश में चालीस हजार से भी ज्यादा रिटेल स्टोर्स इन नीतियों के कारण बंद हो चुके हैं।
हम लोग एक एमरा नाम की संस्था पिछले पाँच साल से चल रही है, अवन कहना चाहिए छः साल से चल रही है, और हम लोग मोबाइल रिटेल के बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन हमारी संस्था में पहले लोगों का, रिटेलर्स का जुड़ाव कोई पंद्रह बीस हज़ार रिटेलर्स का था और ये चालीस मेंबर से संस्था शुरू हुई थी। हम लोग अभी इस कोविड के अंदर करीब हमने सौ की संख्या में जूम मीटिंग करी है और हिंदुस्तान के सात सौ उनतालीस डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम लोग अपने डिस्ट्रिक्ट मीट कर रहे हैं, जिसके अंदर चार लोगों का चुनाव कर रहे हैं, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और दो वाइस प्रेसिडेंट।
पूरा का पूरा रिटेल ट्रेड, किसी भी इंडस्ट्री को आप उठा लीजिए रिटेल में, अक्रॉस द इंडस्ट्रीज इस समय परेशान है, चूँकि ऑनलाइन वाले हमेशा अनाउंस करते हैं कि वो कुछ पैसा वहाँ बर्न कर रहे हैं। मनी बर्न करने के लिए उन्होंने अपने एक बजट बना रखे हैं। सिर्फ उनकी आपसी होड़ है कि वो स्वयं को एक दूसरे से आगे ले जाना चाहते हैं। उसके दौरान जो पैसा बर्न कर रहे हैं उसे रिटेल व्यापार तबाह हो चुका है। हमारे यहाँ पर जो परिस्थिति बनी वो बड़ी गंभीर परिस्थिति है। पूरी दुनिया में ऐसी परिस्थिति बहुत कम देशों में है। सरकारी नीतियों से यदि हमें लड़ना है तो एक स्ट्रेंथ बनानी होगी।
स्थिति ये हो चुकी है कि करीबन करीबन चालीस हज़ार रिटेल स्टोर्स ऑल इंडिया में बंद हो चुके हैं और आज दस हज़ार retail stores Jaipur I mean Rajasthan के अंदर ऐसे हालात में हैं कि उनकी वाइबिलिटी निकलना भी मुश्किल होता जा रहा है। तो इन सब मुद्दों को मिला करके और लोगों को आगे एकजुट करके उनके एक मुद्दे को लेकर के सही प्लेटफॉर्म तक पहुंचा करके उनका सोल्यूशन और उनके भविष्य की रक्षा करने के लिए एसोसिएशन का गठन किया गया है। And we are looking forward कि हम मिल करके इंश्योर करेंगे कि ये रिटेल व्यापार सदैव चलता रहे, because ना सिर्फ ये जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, अपितु आप एक फेस वैल्यू है जिसके बेस पे आप प्रोडक्ट बेचते हैं, आप एक विश्वास होते हैं, हम उस विश्वास को नहीं खोने देंगे।